नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल AXON CLASSES में स्वागत है। दोस्तों, mission NCERT science book class six to बारह के तहत आपको रोजाना एक वीडियो उपलब्ध करवाई जा रही है, जिसमें क्लास छः से लेकर क्लास बारह तक की बुक पढ़ाई जा रही है। अभी कक्षा छः की बुक चल रही है, जिसमें डेली चैप्टर वाइज आपको रिवाइज करवाया जा रहा है, जिसमें जितने भी most important question exam की दृष्टि से बन रहे हैं, साथ साथ में उनका भी अध्ययन करवाया जा रहा है। आज का जो टॉपिक आपका सजीव एवं निर्जीव के बारे में अपन पढ़ेंगे। दोस्तों, यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। जैसे ही यहाँ से वीडियो अपलोड की जाएगी तो आपको तुरंत पता चल जाएगा। साथ ही दोस्तों, हमने एक सीरीज भी चला रखी है पाँच हज़ार की सीरीज, जिसमें क्लास छः से लेकर क्लास बारह तक की NCERT बुक से क्वेश्चन शामिल किए गए हैं, जिसके तहत रोज़ाना आपको पचास क्वेश्चन करवाए जा रहे हैं। तो आप प्ले लिस्ट में जाकर उन वीडियो को भी देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है सजीव और निर्जीव। साथ ही दोस्तों, इसकी जो पीडीएफ है हमारे टेलीग्राम ग्रुप AXON CLASSES पर आपको उपलब्ध हो जाएगी, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सजीव और निर्जीव। सजीव क्या होते हैं और निर्जीव क्या होते हैं, देखिएगा। सजीव वे जीव जिनमें श्वसन की क्रिया होती है, गति कर सकते हैं, वृद्धि करते हैं, जनन क्रिया करते हैं, पोषण करते हैं, वो सजीव कहलाते हैं। जैसे गाय है, बकरी है, ऊँट है, बरगद, पेड़ पौधे होते हैं, ये सारे के सारे सजीव की श्रेणी के अंदर आते हैं। निर्जीव देखिएगा, जिनमें उपयुक्त क्रिया नहीं पाई जाती वो निर्जीव कहलाते हैं, यानी कि जो श्वसन नहीं कर सकते, गति नहीं कर सकते, वृद्धि नहीं कर सकते, जनन नहीं कर सकते, पोषण नहीं कर सकते, ये सारे के सारे निर्जीव की श्रेणी के अंदर आते हैं। जैसे बस्ता है, पेन है, पेंसिल है, रबड़ और मेज, ये निर्जीव की श्रेणी के अंदर आते हैं। दोस्तों, साथ ही आप अपनी नोटबुक साथ में रखा करो और जैसे ही आपको यहाँ से एक मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताया जाए तो तुरंत उनको नोट कर लिया करो। जैसे डायग्राम दिखा रखा है, गाय है, शेर है, पौधा है, ऊँट है, बरगद है, ये सारे सारे सजीव की श्रेणी के अंदर आते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमारे वातावरण में जो पेड़ पौधे पाए जाते हैं और जो वस्तुएं पाई जाती है उनको मुख्य दो वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, सजीव व निर्जीव। सजीव देखिएगा, समस्त पादप, जंतु व सूक्ष्म जीव सारे के सारे सजीव की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं और समस्त पादपों और जंतुओं और सूक्ष्म जीवों के अतिरिक्त जितनी भी वस्तुएं पाई जाती है वो सारी की सारी निर्जीव की श्रेणी के अंदर आती है।
आगे देखिएगा संजीवों के लक्षण क्या क्या होते हैं, संजीव क्या क्या कर सकते हैं। संजीव भोजन ग्रहण करते हैं, श्वसन करते हैं, उद्दीपनों के प्रति अनुक्रिया करते हैं, गति करते हैं, उत्सर्जन की क्रिया करते हैं, प्रजनन करते हैं। इनका एक निश्चित जीवन काल होता है और ये वृद्धि करते हैं। अब इनका अलग अलग अध्ययन करेंगे। पहला है संजीव है जो भोजन ग्रहण करते हैं। ये भोजन किस प्रकार ग्रहण करते हैं देखिएगा। जो पादप होते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा भोजन स्वयं बनाते हैं और सारे के सारे जंतु होते हैं जो पादपों पर निर्भर रहते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किस प्रकार होती है इसका वीडियो मैंने पिछले चैप्टर में या आपको मैंने करवाया था, वहाँ से इनको आप देख सकते हैं। अब देखिएगा संजीव वृद्धि किस प्रकार करते हैं। जैसे छोटा पौधा होता है, अंकुरण होने के बाद बड़ा होता है, फिर बड़ा होता है, फिर बड़ा होता है और उसके बाद एक पेड़ का निर्माण कर लेता है। इस प्रकार जंतु भी जन्म लेते हैं, उसके बाद कुछ टाइम बाद बड़ा होता है और उसके बाद ये बड़ा और हो जाता है। इस प्रकार ये वृद्धि करते रहते हैं। अब देखिएगा संजीव श्वसन की क्रिया किस प्रकार करते हैं। प्रत्येक संजीव होते हैं ऑक्सीजन गैस को ग्रहण करते हैं तथा सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस को बाहर निकालते हैं। पादप भी श्वसन की क्रिया करते हैं। पादपों में श्वसन की क्रिया किस प्रकार होती है? दिन में देखिएगा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पादपों के द्वारा की जाती है, जिसके तहत सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस ग्रहण की जाती है और ओ टू यानी कि ऑक्सीजन गैस को मुक्त किया जाता है, बाहर छोड़ा जाता है, जिसे सारे जीव जंतु ग्रहण करते हैं। रात में इसकी विपरीत क्रिया होती है, ओ टू यानी कि ऑक्सीजन गैस को ग्रहण करते हैं और सी टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस को मुक्त करते हैं। इसी वजह से यह सलाह दी जाती है कि रात को पेड़ों के नीचे नहीं सोना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर सी ओ टू गैस की अधिकता हो जाएगी और श्वास लेने में कठिनाई होगी, इसके कारण मनुष्य की मृत्यु हो सकती है। अब देखिएगा संजीव स्वयं गति करते हैं। ये गति इनमें किस प्रकार की होती है? जैसे मनुष्य है, पशु है, ये चलते हैं, ये गति की श्रेणी के अंदर आते हैं। मछलियाँ तैरती है, पक्षी उड़ते हैं, सांप रेंगते हैं, ये सारे के सारे गति की श्रेणी के अंदर आते हैं। देखिए पेड़ पौधे भी गति करते हैं नहीं करते? देखो पेड़ पौधों में गति होती है, इनके लक्षण दिखाई देते हैं। जैसे सूरजमुखी है कि पौधों का प्रकाश की ओर मुड़ जाना एक इनकी गति की श्रेणी के अंदर आते हैं। केवल इनके पेड़ पौधों में लक्षण देख सकते हैं, वास्तव में ये गति नहीं करते हैं। देखिएगा संजीव संवेदनशील होते हैं तथा उद्दीपनों के प्रति अनुक्रिया करते हैं। जैसे मनुष्य है, मनुष्य को अगर कांटा या सुई चुभने पर पैर पीछे खींच लेते हैं, यह एक संवेदनशील की अवस्था है। जैसे स्वादिष्ट भोजन को देखकर मुंह में पानी आ जाता है, लार आ जाती है, तो ये एक संवेदनशील की अवस्था होती है। पेड़ पौधों में जैसे छुई मुई का पौधा है, उसकी पत्तियों को अगर हाथ से छूने छुआ जाए तो ये उनकी पत्तियां सिकुड़ जाएगी, तो ये उद्दीपनों के प्रति अनुक्रिया दर्शाते हैं।
आगे देखिएगा, संजीवों में उत्सर्जन की क्रिया किस प्रकार होती है। सभी जंतु है भोजन ग्रहण करते हैं और अपचित भाग को यानी कि अपशिष्ट भाग होता है जो मल मूत्र के रूप में शरीर से बाहर निकालते हैं, जो उत्सर्जन की क्रिया कहलाती है। देखिए पौधों में उत्सर्जन की क्रिया किस प्रकार होती है। पौधों में भी कुछ हानिकारक पदार्थ अपशिष्ट के रूप में बाहर निकालते हैं, जैसे गोंद है, ये एक उत्सर्जन का भाग है। इसके अलावा पेड़ पौधों पर आपने देखा होगा ब्लैक कलर का एक पदार्थ चिपका रहता है जो कि उनका उत्सर्जन के की क्रिया द्वारा ये बाहर निकलता है, यानी कि उनके द्वारा निकाला गया एक अपशिष्ट पदार्थ है। अब देखिएगा संजीवों में प्रजनन की क्रिया किस प्रकार होती है। जंतुओं में जनन द्वारा अपनी समान संतान उत्पन्न करते हैं, यानी कि प्रत्येक जीव है, जंतु है, अपने समान संतान उत्पन्न करने की क्षमता रखते हैं। ये उनकी जनन क्रिया कहलाती है, प्रजनन क्रिया कहलाती है। बीजों के अंकुरण से नए पौधों का निर्माण होता है तो यह उनकी पेड़ पौधों की प्रजनन क्रिया कहलाती है। इस प्रकार की क्रिया संजीवों में प्रजनन की क्रिया कहलाती है। जैसे कि डायग्राम में दिखा रखा है, एक अंडा होता है, अंडे से चूजा बाहर निकलता है, चूजे से मुर्गा या मुर्गी का निर्माण हो जाता है और इसे बीजों को लगाया जाता है, बीज अंकुरण होता है, धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते ये एक पौधे का निर्माण कर लेता है। अब देखिए कि संजीवों का निश्चित जीवन काल, यानी कि प्रत्येक संजीव होता है, चाहे पेड़ हो चाहे पौधे हैं चाहे जंतु है जीव है, सारे के सारे जितने भी संजीव है उनका एक निश्चित जीवन काल होते हैं, यानी कि ये जन्म लेते हैं, वृद्धि करते हैं और इनकी मृत्यु हो जाती है एक निश्चित जीवन काल के बाद। अब देखिएगा हमने पढ़ा है कि संजीव और निर्जीव। अब देखिए कि विषाणु क्या होते हैं, तो विषाणु होते हैं संजीव और निर्जीव की बीच की कड़ी कहलाती है, यानी कि संजीव और निर्जीव की बीच की कड़ी विषाणु कहलाती है। ये क्वेश्चन यहाँ से पूछा हुआ है कि संजीव और निर्जीव की बीच की योजक कड़ी को किस नाम से जाना जाता है, विषाणु कहते हैं। और जब ये स्वतंत्र अवस्था में निर्जीव में होते हैं तो निर्जीव की भांति व्यवहार करते हैं और संजीवों में प्रवेश कर लेते हैं तो ये संजीव की भांति लक्षण प्रकट करते कर लेते हैं। और ये पादपों एवं जंतुओं में अनेक प्रकार के रोगों के कारक होते हैं। अब देखिएगा जगदीश चंद्र बसु कौन थे, इनकी थोड़ा जीवन काल के बारे में चर्चा कर लेते हैं। इसमें भी एक दो क्वेश्चन बन रहे हैं। इनका जन्म हुआ था 30 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को और इस इनके गांव का जो नाम था ररोली था, जो वर्तमान में बांग्लादेश में है। पहले ये भारत में हुआ करता था क्योंकि अठारह सौ अट्ठावन के समय भारत और बांग्लादेश एक ही थे। और इन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय से स्नातक प्राप्त किया था और कैम्ब्रिज के कैमिल्टन कॉलेज में एमए किया था और अठारह सौ छियानवे में लंदन विश्वविद्यालय से विज्ञान विषय में उन्होंने डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की थी और 1920 में रॉयल सोसाइटी के फेलो चुने गए थे।
आचार्य जगदीश चंद्र बोस ने भौतिकी और जीव विज्ञान के क्षेत्रों में महत्वपूर्ण कार्य किया था। भौतिक क्षेत्र में किया था और जीव विज्ञान के क्षेत्र में भी अन्य ने काफ़ी महत्वपूर्ण कार्य किया था। और इन्होंने एक पौधों की धीमी गति को मापने के लिए एक यंत्र का निर्माण किया था जो कि क्रेस्कोग्राफ कहलाता है, यानी कि क्रेस्कोग्राफ के खोज करता है जगदीश चंद्र बसु। यहाँ से ये क्वेश्चन बन रहा है। उन्होंने पौधों की संवेदनशीलता को प्रयोग द्वारा सिद्ध किया। उन्नीसवीं सदी के अंतिम दिनों में जे बी बोस ने कार्यों के कार्यों ने पूरी दुनिया में भारत का नाम रोशन किया। और जनवरी अठारह सौ अट्ठानवे में यह सिद्ध हुआ कि मार्कोनी का वायरलेस रिसीवर जगदीश चंद्र बोस द्वारा आविष्कार था, यानी कि अठारह सौ अट्ठानवे में मार्कोनी के द्वारा जो बनाया गया था वायरलेस रिसीवर का के बारे के सच्चाई के बारे में पता चला कि यह जो यंत्र बनाया गया था वायरलेस रिसीवर जगदीश चंद्र बसु के द्वारा ही आविष्कार था। आचार्य बोस ने एक ऐसे यंत्र का निर्माण किया जो सूक्ष्म तरंगों तरंगें पैदा कर सकता था और जो 25 मिलीमीटर और 5 मिलीमीटर तक की होती थी। तो दोस्तों आज का टॉपिक यहीं ख़त्म होता है। कल मिलेंगे एक नई टॉपिक के साथ। और दोस्तों अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए। साथ में ही ए, आपको वीडियो कैसे लगा हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना और वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना। दोस्तों इसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर आपको मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहां से टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके आप प्राप्त कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों।